नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस काउंसलिंग को लेकर के बड़ी अपडेट्स यहाँ पर और इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर में एक महत्वपूर्ण नोटिस जारी हुआ है और यह नोटिस सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसे आप ज़रूर देख लीजिएगा। साथ में दोस्तों यहाँ पर शासनादेश को लेकर के अपडेट्स को बात करेंगे, साथ में डीडीसीसी एफिडेविट कब बनवाए और किस तरह से क्या बनवाए, किसमें बनवाए, किन किन त्रुटियों में शपथ पत्र जरूरी है आपके लिए, अंकीय त्रुटि के लिए संशोधन मान्य होगा कि नहीं होगा, जाति निवास में राहत कब और कैसे, सारी अपडेट्स को यहाँ पर कवर करेंगे। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों पिछले वीडियो के अंतर्गत मैंने लगभग लगभग सारी चीज़ें आपको बताने का प्रयास किया था, फिर भी बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं, बहुत सारी ऐसी समस्याएँ होती हैं, परेशानियाँ होती हैं जिनको लेकर के आप काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। तो इस वीडियो के अंतर्गत मैंने आप सभी के जो भी कमेंट थे मैंने हालांकि उनके रिप्लाई कर दिया था, लेकिन ये कॉमन प्रॉब्लम सभी के साथ हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर मैं डिटेल में सारी चीज़ों को आपको बताने का प्रयास करूँगा दो से तीन मिनट के अंतर्गत। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा नोटिस जारी हुआ है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सहारनपुर से एक नोटिस जारी हुआ है। मैं आपको केवल यहाँ पर जो नीचे महत्वपूर्ण बिंदु ये दिखाना चाहता हूँ, ये वेतन के संबंध में है जो इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के नवचयनित शिक्षक हैं। तो नीचे आप देखिएगा यहाँ पर वेतन एवं इस आशय के शपथ पत्रों की यदि उनके अभिलेखों में यदि कोई भी त्रुटि पाई जाती है तो संपूर्ण उत्तरदायित्व संबंधित का होगा तथा संबंधित संस्थाओं से ऑनलाइन या ऑफलाइन प्राप्त सत्यापन के आधार पर निम्नांकित अभ्यर्थी के वेतन भुगतान की अनुमति इस प्रतिबंध के साथ प्रदान की जाती है कि यदि भविष्य में पाया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थी द्वारा गलत तथ्यों अथवा कूट रचित फर्जी अभिलेखों अथवा किसी दूसरे व्यक्ति के शैक्षिक अभिलेखों प्रमाण पत्रों के आधार पर नियुक्ति पत्र प्राप्त करने में सफलता पाई है अथवा इनके द्वारा नियुक्ति के समय पत्रावली में संलग्न किए गए शैक्षिक व अन्य प्रमाण पत्रों का सत्यापन फर्जी एवं कूट रचित या दूषित पाया जाता है तो उनकी नियुक्ति नियुक्ति दिनांक से ही समाप्त कर दी जाएगी एवं उनके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जाएगी और उनके वेतन आदि की वसूली भी की जाएगी। ठीक है, देखिए दोस्तों ये मामला सीधे सीधे उन फर्जी नियुक्ति पत्र, फर्जी नियुक्तियों को लेकर के है, चाहे वे इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के अंतर्गत अभी भी हो सकते हैं या फिर आने वाले समय में सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस के अंदर बहुत सारे फर्जी वाले हो सकते हैं जो काउंसलिंग करवाने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये कड़ी चेतावनी है, जो भी फर्जी आप नियुक्ति या जो इनवैलिड रीजन या आप कह सकते हैं अपीयरिंग बैक पेपर वाले, देखिए यहाँ पर सभी को पता है कि कौन इस भर्ती के लिए एलिजिबल है, कौन एलिजिबल नहीं है। ठीक है, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर अपने तरफ से जो कह सकते हैं आपकी मनमाने तरीके से अंक भर दिए थे, पास नहीं थे, बैक पेपर था वगैरह। अब देखिए जो क्राइटेरिया है उसके अनुसार ही आपको चलना है। क्राइटेरिया के अगर आप अंदर हैं, ठीक है, तो आप वहाँ पर संघर्ष कर सकते हैं, आप वहाँ पर शासन स्तर से, सचिव स्तर से मांग कर सकते हैं अपने जो भी वैलिडिटी है। लेकिन अगर आपका रिजल्ट ही बाद में आया, आप टेट पास नहीं तो बाद में सी टेट पास किया, भले ही भर्ती दो साल चली हो, लेकिन जो एलिजिबिलिटी आपके शासनादेश की जो अंतिम तिथि बाईस, संशोधित जो अंतिम तिथि थी बाईस बारह दो हज़ार अठारह तक होना चाहिए। अगर उस तिथि तक नहीं है या फिर किसी के डॉक्यूमेंट्स ही फर्जी हैं या फिर अन्य प्रकार के जो कूटरचित या फर्जी चीज़ों को लेकर के संलग्न करके जिन्होंने भी वेरिफिकेशन करा करके फाइनली अगर वो विद्यालय आवंटन में भी सफल हो गए होंगे तो ऐसे लोगों के खिलाफ यहाँ पर देखिए सख्त रूप से यहाँ पर लिखा गया है कि अगर ये बाद में भी अगर कोई भी इस तरह की चीज़ पाई जाती है तो इनका तो नियुक्ति पत्र निरस्त होगा ही, साथ में जितने भी वेतन इनको मिले होंगे उसकी भी वसूली की जाएगी। तो यहाँ पर बस इतना ही कहना चाहूँगा मित्रों, जो भी देखिए गलती सभी से हो जाती होगी, ऐसा नहीं है किसी से कोई एलिजिबिलिटी होने के बाद भी उनसे गलती हो गई, मानवीय त्रुटि हो गई, और जिन लोगों ने फर्जी तरीके से कोई गलती की है तो आप लोग काउंसलिंग, अगर ये अभ्यर्थी काउंसलिंग नहीं करवाते हैं तो ही ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आप काउंसलिंग भी करवा लेते हैं, मान लीजिए किसी को विद्यालय आवंटन भी हो गया फर्जी तरीके से और बाद में अगर आप पकड़े जाते हो तो ऐसे आप नौ, नौकरी भी जाएगी और आपका समय भी खराब होगा। तो इससे अच्छा होगा कि आप आने वाले भर्ती की तैयारी करें। और क्योंकि देखिए जो भर्ती आती है बहुत सारे अभ्यर्थी चाहते हैं कि मतलब हम भी इसके लिए आवेदन कर सकें, लेकिन कहीं कहीं आपकी जो एलिजिबिलिटी योग्यता होती है उस तिथि तक मान्य होना चाहिए, संपूर्ण होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। अब कोई अभ्यर्थी डीएलएड का हो, टीजीटी में फॉर्म भर दे तो ये मान्य नहीं होगा ना, अगर वो शासन से अगर है ही नहीं उसकी अनुमति, या फिर कोई अपेयरिंग वाला है उसको मान्य नहीं किया गया, अगर वो भी फॉर्म भर देते तो ऐसे में उनको मान्य नहीं किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों पहले भी आप सभी को बताया गया था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थियों की चूँकि दो तीन चार को काउंसलिंग होनी है और पाँच दिसंबर के बाद आप इसको पाँच दिसंबर छोड़ दीजिए, कम से कम आपको दस तक आपको यहाँ पर वेट करना पड़ सकता है। दस में, ग्यारह में, बारह में आपको नियुक्ति पत्र वितरित किए जा सकते हैं और जब तक इसके लिए ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता है तो आप इसको लेकर के बिल्कुल भी परेशान ना होइए। तो ये हो गई दोस्तों इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर में जरूरी नोटिस और काउंसलिंग के संबंध में बड़ी अपडेट्स, ठीक है। अब देखिए आगे जो हम बात करेंगे शासनादेश को लेकर के, क्या होता है दोस्तों, जब तक कोई चीज़ जारी नहीं हो जाती है, रिलीज़ नहीं हो जाता है, तब तक उसके पहले कई तरह के अनुमान तर्क लोग लगाते रहते हैं और हमारे तरफ से भी आपको बताने का प्रयास किया जाता है कुछ जो भी अनुभव होते हैं, पिछले अनुभव या फिर जो कुछ तार्किक रीजन होते हैं उनको लेकर के। इसके पहले भी आप लोग कमेंट करके पूछ रहे थे इतना डिले क्यों किया गया काउंसलिंग को लेकर के, मैंने उसके बारे में भी आपको रीजन रीजन बताया था कि ये रीजन जो मोस्ट कह सकते हैं संभावित प्रॉबेबल रीजन हो सकता है, मैंने आपको बताने का प्रयास किया था। शासनादेश देखिए आपका आज ही जारी होने की हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है, मे भी कल चला जाए लेकिन आज ही जारी हो सकता है, क्योंकि ये चुनाव आयोग से अनुमति और साथ में जब प्रेस नोट ऑफिशियल जो प्रेस नोट जारी हो चुका है, काउंसलिंग शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है, तो ऐसे में कुल मिलाकर के सारी जो डिटेल्ड जानकारी सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों पर नियुक्ति के संबंध में, काउंसलिंग से लेकर के नियुक्ति पत्र वितरण के संबंध में, तो शासनादेश संभवतः आज की ही तिथि में किसी भी समय हो सकता है दोस्तों, मैं वीडियो भी बना रहा हूँ, हो सकता है वीडियो अपलोड करते करते या किसी भी समय आपको शाम देर रात तक भी आपको शासनादेश आज ही देखने को मिल सकता है।
तो इसको लेकर के आप परेशान ना होइए, जो भी जैसी भी अपडेट्स आगे की होगी सूचना आप सभी को प्रोवाइड करा दी जाएगी। अब दोस्तों यहाँ से अत्यंत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के लिए, जो भी सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों पर काउंसलिंग करवाने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, कोई भी पार्ट आप स्किप मत करिएगा। अदरवाइज दोस्तों आपको जो भी जानकारी होती है आधी अधूरी आप तक पहुँच पाती है और आप परेशान होते हैं उन चीज़ों को लेकर के। आपने जो प्रश्न पूछे उनको भी हम यहाँ पर देखेंगे। उसके पहले दोस्तों केवल एक मिनट का समय लूँगा मैं यहाँ पर। डीडी के लिए, कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए, एफिडेविट के लिए। देखिए मित्रों, पहले मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि डीडी अगर आपकी ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, अगर आपको लगता है कि 10 दिन 15 दिन में वैलिडिटी खत्म हो जाएगी, तो आप उसको काउंसलिंग डेट से मत देखिए। आप ये देखिए काउंसलिंग करवाने के बाद कम से कम 15 से 20 दिन 25 दिन उसकी वैलिडिटी और होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि जिस दिन काउंसलिंग होगी उसी दिन ही आपका वो डीडी भुनाया जाएगा। उसके बाद डीडी आपका सचिव साहब को वहाँ पे प्रेषित किया जाता है, सभी जिला बीएसएस वहाँ से संबंधित बैंकों में जाता है, वहाँ से फिर डीडी भुनाने में कम से कम 10 से 12-15 दिन का समय भी लग जाता है। तो ऐसे में कम से कम आप एक महीने की वैलिडिटी आप मान कर चलिए, अगर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप उसको रिन्यूअल करवा लीजिए, बहुत ज़्यादा उसमें चार्ज नहीं लगता है। और जिनके पास जिनकी डीडी एक्सपायर हो चुकी है या फिर जिन्होंने डीडी नहीं बनवाया था, तो आप सभी को बताना चाहता हूँ, चूँकि जो काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो रही है उसके पहले जो आपको समय मिलने वाला है शनिवार तक का या फिर आप शुक्रवार तक का ही समय मान कर चलिए, तो ऐसे में आप इन 2 से 3 दिनों में अपने डीडी को ज़रूर बनवा लीजिए, या फिर अगर आपको डीडी रिन्यूअल करवाना हो तो आप उन्हें ज़रूर करवा लीजिए। चरित्र प्रमाण पत्र अगर आप बनवा सकते हैं तो बनवा लीजिए, अदरवाइज आप शासनादेश का इंतजार कर लीजिए आप आज, ठीक है, कल भी बनवा सकते हैं, कल बनवा लीजिएगा आप जो भी। वैसे दिशा निर्देश आपके बिल्कुल ही पुराने वाले रहने वाले हैं, जिस तरह से पहले कहा गया था कि दो गैजेटेड ऑफिसर से अलग अलग ऑफिसर से एक डिपार्टमेंट के भी हो सकते हैं जहाँ से आपको चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने थे। तो ये सब चीज़ें देखिए आपके काउंसलिंग के समय लगेंगी। मेडिकल वगैरह के लिए परेशान नहीं होना आपको, वो तो बाद में भी चल जाता है, लेकिन चरित्र प्रमाण पत्र हो गया, शपथ पत्र हो गया, डीडी हो गया, आपके सभी डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, उनकी फोटोकॉपी, सभी प्रतियां आपकी, ये बिल्कुल फोटो हो गया आपका, आईडी प्रूफ हो गया आपका, ठीक है, आपके आवेदन की प्रिंट और साथ में सुपर टेट का, आपके टेट का, ये सभी बिल्कुल लगेंगे। उनके जो ओरिजिनल है और साथ में इनके जो प्रतिलिपि है, बिल्कुल इसमें से एक भी आपको मिस नहीं करना है किसी भी सूरत में। आप इसको बार बार देख लीजिए, बार बार आप उसकी एक लिस्ट बना लीजिए अलग से, उसको आप बार बार मिलान करते रहिए, कोई डॉक्यूमेंट्स छूटा तो नहीं है। जाति निवास पुराना हो नया हो उसको आप ज़रूर बनवा लीजिए, अगर नया हो तो ठीक है, नहीं है तो आप उसे बनवा लेना चाहिए था, अदरवाइज अब समय नहीं है आपके पास बनवाने के लिए। तो आपके पास जो भी है पुराना है बहुत ज़्यादा है आप, या फिर आपने जो नया वाला बनवाया हो तो उन्हें आप लेकर के ज़रूर जाएँ, सभी को साथ साथ लेकर के जाएँ आप। और पहले भी दोस्तों मैंने बताया था आप सभी को, जब पहले आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो रही थी 3 जून से, उस समय मैंने सभी से कहा था लगभग एक महीने पहले, 20 से 22 दिन पहले, कि जिनके पास भी ज़्यादा पुराना वाला जाति निवास हो तो आप लोग नया वाला बनवा लीजिए, एक हफ्ते से 10 दिन में बन जाता है।
तो जिन मित्रों ने हमारा वीडियो देखा होगा तो आप लोगों ने ज़रूर बनवा लिया होगा, और जो लोग नहीं बनवा पाए थे कहीं ना कहीं इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के अंतर्गत आपने देखा होगा किसी का 2008 का, किसी का 2007 का जाति निवास है, उसकी वजह से उनका नियुक्त पत्र फिलहाल में रुका हुआ है और अब वे अभ्यर्थी परेशान हैं और सचिव साहब की तरफ से नोटिस का इंतजार किया जा रहा है उनकी तरफ से। तो ये गलती आप मत करना, और जिन लोगों ने गलती कर दी है तो आप उसके लिए परेशान मत होइए। आपके पास जो भी अवेलेबल हो, नया पुराना, आप सभी को लेकर जाइए। अगली जो महत्वपूर्ण सूचना है शपथ पत्र को लेकर के, तो जो भी छोटी से छोटी त्रुटि हो उनके लिए आप शपथ पत्र जरूर बनवा लीजिए। उनके लिए आपको पूछने की आवश्यकता नहीं है। आप किसी के गारंटी देने पर, किसी की ये कहने पे कि नहीं आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो इसमें आप फंसेंगे। अगर आपका कुछ दिक्कत होता है तो इसमें नुकसान आपका होना है। तो इसमें आप किसी से कोई एडवाइस मत लीजिए, आप सीधे सीधे उसके लिए शपथ पत्र में एक लाइन उसके लिए भी आप ऐड करवा दीजिए कि हमारे इस चीज़ में ये त्रुटि है, ये सही उसका है। ठीक है, आप चाहेंगे तो एक ही शपथ पत्र के अंतर्गत आप 10 से 15, 12, 14 जो भी त्रुटियां हैं उनको आप मेंशन करवा सकते हैं। काफ़ी जगह स्पेस होता है, तो आप जो जो भी चीज़ें हैं, सरनेम, कोई भी छोटी से छोटी त्रुटि हो, स्पेलिंग की, अल्फ़ाबेट की, डिजिट की, आप उसे ज़रूर मेंशन करवा लीजिएगा उसमें पॉइंट वाइज करके। ठीक है, तो डी डी, सी सी और एफिडेविट ये आप 2 से 3 दिनों में बनवा लीजिएगा। आगे आपके पास समय नहीं मिलेगा, फिर संडे, उसके बाद फिर आपकी काउंसलिंग होनी है सोमवार मंगलवार। ठीक है, 2 तारीख से काउंसलिंग आपकी होनी है, उसके पहले आपको समय कितना मिलेगा आप सभी जानते हैं। फिर उसमें छुट्टियां भी पड़ने वाली है बीच में, अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो इसलिए जो भी आपको ज़रूरी चीज़ें बनवानी है डी डी, सी सी को लेकर के या फिर एफिडेविट को लेकर के, तो आप इन्हीं 2 से 3 दिनों में बनवा लीजिए। आगे दोस्तों हम बात करेंगे किन किन त्रुटियों में शपथ पत्र जरूरी और अंकीय त्रुटि को लेकर के, जाति निवास को लेकर के राहत कब तक। तो आइए दोस्तों हम कमेंट को देखते चलेंगे और आपके सभी जो प्रश्न हैं उनको हम जवाब, आपका जो समाधान है उसको बताते चलेंगे। और जो भी हर संभव कोशिश की जाएगी कि आपका जो भी समाधान हो बिल्कुल प्रॉपर हो, उचित हो और, और आने वाले समय में आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या है, इनके हाई स्कूल में अंक पत्र क्रमांक गलत है, तो इनके लिए मैंने बताया कि आप सीधे सीधे कुछ मत करिए, आप सीधे सीधे शपथ पत्र बनवा लीजिएगा। बाकी संशोधन को लेकर के जैसे ही सचिव साहब से नोटिस आ जाती है सारी चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी, लेकिन अभी आपके पास समय है तो आप बनवा लीजिए, आपको उसमें ज़्यादा कोई नुकसान आपका नहीं होने वाला है। और अगर इन संशोधनों को अगर ऑटोमेटिकली मान्य कर दिया जाता है तो फिर तो इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इनकी वजह से दिक्कतें हुई है, इसलिए आप शपथ पत्र इनके लिए बनवा लीजिए। यहाँ पर देखिए प्राप्तांक पूर्णांक में इनके 809 की जगह 890 हो गए, गलत 809 की जगह 890 हो गए। ग्रेजुएशन में कोई संशोधन का हो सकता है क्या? तो देखिए ये सीधे सीधे इनकी मेरिट जो है इनसे प्रभावित होती है। और इसके लिए देखिए अभी जो विचार मंथन है शासन स्तर पे चल रहा है कि जो पूरी तरह से एलिजिबल थे हैं, लेकिन उनसे जो है अंकीय त्रुटियां हो गई हैं, तो उनके लिए किस प्रकार से प्रत्यावेदन लेकर के किस प्रकार से या फिर कैसे उनको राहत दी जा सकती है।
एक काम मित्रों आप सभी को और भी करना होगा, आप चाहे तो हमारा टेलीग्राम चैनल ग्रुप है आप ज्वाइन कर सकते हैं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप लोग अलग से एक ग्रुप बना लीजिए। जितने भी अंकीय त्रुटि वाले अभ्यर्थी, चाहे वो इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के अंतर्गत हो या फिर सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस के अंदर हो, या फिर आप कहेंगे तो मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप बना दूंगा, ठीक है, मैं लिंक दे दूंगा, आप सभी लोग उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए सम्मिलित प्रयास जब तक आप नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर मुश्किल है संशोधन होना, फिलहाल में जो अभी स्थिति है। बाकी उम्मीद करेंगे दोस्तों कि नहीं शासन स्तर से इस पर भी फैसला लिया जाए, क्योंकि ये गलतियाँ हो जाती हैं साइबर कैफ़े वाले की वजह से या किसी भी वजह से, और एक यहाँ पर अवसर मिलना चाहिए। आगे देखिए जाति निवास में कोई संशोधन नहीं होना, जाति निवास में सीधे सीधे आपके पास जो भी आप उनको लेकर के जाइए। अब जिनके पास बाईस बारह दो हज़ार अठारह के पहले का और ज़्यादा पुराना वाला, यानी दो से तीन साल चार साल पाँच साल पुराना है तो उनका तो ठीक है, लेकिन जिनके पास ज़्यादा पुराना है या फिर जिनका बाईस बारह दो हज़ार अठारह के बाद का है तो आपको ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। उससे दिक्कत तो हुई है, लेकिन आने वाले समय में संशोधन उसके लिए मान्य हो सकते हैं, बिल्कुल संभावना है। और इसके लिए बस इंतज़ार है सचिव साहब से नोटिस का। सीरियल नंबर देखिए यहाँ पर, इनसे बदलने से कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहे तो शपथ पत्र आप जरूर बनवा लीजिए, आपको कोई भी चांस नहीं लेना है। हाउस नंबर एड्रेस में गलती है तो आप उसको भी आप ऐड करवा लीजिए एक लाइन शपथ पत्र में, कोई दिक्कत नहीं है। पुराना आपने बनवा लिया हो शपथ पत्र, आप फिर से बनवा लीजिए नया एक, ठीक है, बीस तीस रुपये खर्च करके आप फिर से एक नया बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सौ पचास रुपये आप लिखवाने वाले हो, आप लिखवा लीजिएगा उसको प्रॉपर तरीके से, तो इसको लेकर के आप मत चूकिए, ठीक है। सौ दो सौ रुपये खर्च के चक्कर में आप बनवा लीजिए उसको। फिर देखिए यहाँ पर नीचे चरित्र प्रमाण पत्र, आप इसे बनवा लीजिए अभी, ठीक है, बाद में नहीं, आप अभी बनवा लीजिए। फोटो के नीचे सिग्नेचर नहीं है तो आप इसे भी आप मेंशन करवा सकते हैं अपने शपथ पत्र में, बाकी इनसे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ पर देखिए गुणांक प्रभावित नहीं हो रहा है, लेकिन आ, इनका नियुक्ति पत्र रोक दिया गया है अंकीय त्रुटि के कारण। तो देखिए मित्र, आपके लिए वही है कि शासन स्तर से देखिए मांग सभी त्रुटियों के लिए की गई है और अंकीय त्रुटि के लिए भी अभी भी पूरी संभावना है हंड्रेड परसेंट कि इसमें संशोधन सुधार होना चाहिए और इंतजार है त्रुटि संशोधन के मुद्दे को लेकर के शासनादेश का। तो उम्मीद करेंगे बहुत जल्द इसके लिए सोल्यूशन मिले, समाधान मिले। हाँ, डीडी जो है आपका जो पुराना वाला जितने भी बनवाना था जितने का, तो आप उतने का ही बनवाना है, उसमें कोई चेंज नहीं, कोई परिवर्तन नहीं। आपकी भर्ती वही है सड़सठ आठ सौ सड़सठ, केवल आपकी जो भर्ती है दो चरणों में डिवाइड हो गई थी, उसमें आपको कुछ भी पूछने की आवश्यकता नहीं है। फिर यहाँ पर देखिए इन्होंने थर्ड काउंसलिंग ये तो पूछा है, तो आपका बिल्कुल हो जाएगा, मुझे लग रहा है sixty four, sixty point four eight पर। यहाँ पर देखिए शपथ पत्र नया भी बनवाए या क्या छः महीने पहले वाला चल जाएगा। देखिए जो पुराना है वो पुराना ठीक है, आप चाहे तो एक नया जरूर बनवा लें, पुराना वाला भी आप ले जाएं, आप एक नया नया बनवा लीजिएगा। बाकी इससे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, लेकिन आप नया वाला ज़रूर बनवा लें। यहाँ पर देखिए फॉर्म भरने के बाद टेट में एक नंबर बढ़ गए थे। देखिए मित्र, टेट के लिए स्पष्ट रूप से सचिव साहब की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया था कि टेट में किसी की भी नंबर देखिए वो सबके कॉमन नंबर बढ़े थे और उनसे किसी की मेरिट प्रभावित नहीं होती। आप पहले भी क्वालिफाइड थे, एक नंबर बढ़ गए तो भी आप क्वालिफाइड है, तो इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।
ग्रेजुएशन और बीएड के बीच गैप है। देखिए मित्र, अगर आपने कोई कोर्स नहीं किया है, जैसे आपने बी ग्रेजुएशन के बाद आपने स्नातक के बाद आपने परास्नातक पीजी किया हो तो ठीक है, फिर आपने तुरंत बीएड कर लिया, या फिर आपने स्नातक स्नातक के बाद कोई गैप किया हो फिर बीएड किया हो, या बारहवीं के बाद आपने स्नातक किया हो, बीच में कोई गैप हो, किसी भी एकेडमिक सेशन में अगर आपने कोई कोर्स न करते हुए गैप किया है केवल और केवल, तो उसके लिए आपको शपथ पत्र हंड्रेड परसेंट लगेगा, आपको देना है। ठीक है, दोबारा आपको इसके लिए बिल्कुल भी पूछने की आवश्यकता नहीं है और ना ही इसको आप बिल्कुल भी अवॉइड करेंगे, इसको आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट शपथ पत्र बनवा लीजिए। यहाँ पर देखिए नीचे जनपद भी बदल सकता है क्या? देखिए मित्र, जनपद किसी का नहीं बदलने वाला है, मैं बार बार कह रहा हूँ। भले ही किसी के द्वारा सोशल मीडिया पर आदि चीज़ों की तरफ से भ्रामक खबरें फैलाई जाती हैं कि नई चयन सूची, कोई नई चयन चयन सूची नहीं आनी है। सभी को पता है कि एक चयन सूची आई थी सड़सठ आठ सौ सड़सठ, उसके बाद बढ़ते दो चरणों में डिवाइड होगी। पहले चरण में जिन अभ्यर्थियों का हो गया और जो शेष बचे हुए अभ्यर्थी है उन्हीं के काउंसलिंग होनी है सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों के सापेक्ष छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे पदों पर। तो फिर यहाँ पर नई चयन सूची कहाँ से आ गई? किसी का भी जिला बदलाव नहीं होना है, कुछ भी बदलाव नहीं होना है, ठीक है। इसको लेकर के आप बिल्कुल परेशान ना होइए। देखिए डोमिसाइल और जाति निवास की एक कॉमन प्रॉब्लम है, इसको लेकर के आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। डीडी आप किसी के भी अकाउंट से बनवा लीजिए। डीडी आपको किसके नाम पे बनवानी है, बेसिक शिक्षा परिषद, और एट पेबल जो बनवाना है आपको है प्रयागराज, ये बिल्कुल सही होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास पुराना वाला जो शासनादेश आया था सड़सठ आठ सौ सड़सठ वाला, तो आप उसे देख लीजिएगा, अदरवाइज ये शासनादेश आपका आ जाएगा तो आप उसे देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी, ठीक है। इसमें आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। किसी के भी अकाउंट से, प्राइवेट बैंक हो, सरकारी बैंक हो, केवल बैंक आपका जो होना चाहिए बस। फिर देखिए यहाँ पर हाई स्कूल में इनका नाम और फादर नेम में कुछ इनके है दिक्कत, तो इसमें कोई आपको समस्या नहीं, आपको सीधे सीधे शपथ पत्र बनवा लेना है स्पष्ट रूप से। जो गलती है उसको भी आप मेंशन करवा लीजिए और जो त्रुटियां हो गई है उसको भी आप मेंशन करवा लीजिएगा। फिर देखिए इनका जाति है दो हज़ार आठ का, तो इनके लिए देखिए वही दिक्कत है, इन्होंने नया अगर बनवा लिया होगा, अगर वीडियो हमारा देखा होगा पहले वाला तो ठीक है, अदरवाइज आप पुराना वाला लेकर जाइए और नया वाला आप चाहे तो अभी से भी आप बनवा सकते हैं, बाकी बाद में देखेंगे क्या होता है, लेकिन आपको एक नया बनवा लेना चाहिए था। और 2008 के बाद से तो आपको इतना बीच में समय था, आपको एक आध और बनवा लेना चाहिए था, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह कभी कभी अगर रहा होता तो आपको समस्या नहीं होती। बाकी सचिव साहब की तरफ से नोटिस का इंतजार करेंगे इसको लेकर के। इनका देखिए बी ए दो हज़ार एक में फिर किया है, दो हज़ार तीन में एम ए, उसके बाद कोई कोर्स नहीं किया, दो हज़ार आठ में बी एड किया है। तो इनको भैया जितने भी साल का गैप हुआ है उतने ईयर के लिए आपको बिल्कुल प्रॉपर तरीके से उसमें लिखना होता है कितने साल का गैप हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको बताना होगा स्पष्ट रूप से शपथ पत्र में इसके लिए। फिर प्राप्तांक पूर्णांक के मिस्टेक जिनके एक या दो नंबर का डिफरेंस है तो मेरिट प्रभावित हो रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए? आपको एकजुट होकर के दोस्तों यहाँ पर शासन से सचिव साहब से मांग करनी होगी कि हमारे लिए भी एक मौका दिया जाए, बस यही सोल्यूशन है। बाकी जो लोग कोर्ट जाना चाहते हैं जा सकते हैं मित्रों, मैं उसके लिए कुछ नहीं कहूँगा। अगर कहीं से भी आपको राहत मिले बस मैं यही चाहता हूँ।
इसके बाद आगे देखिए जाति निवास, अभी आपको थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, हो सकता है आज ही या फिर कल तक आपको हंड्रेड परसेंट नोटिस आ जाए सचिव साहब की तरफ से जाति निवास को लेकर के। ऑलरेडी जो है इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर वाले अभ्यर्थी परेशान है इसको लेकर के। इनका देखिए सरनेम नहीं लगा तो आप शपथ पत्र में मेंशन करवा लीजिएगा। छोटी से कोई छोटी त्रुटि हो आप उसके लेकर के आप बिल्कुल आप इग्नोर ना करें, बस मैं ही कहना चाहूँगा। ठीक है, ये नौकरी दोस्तों बड़ी मुश्किल से मिल रही है और जो लोग बाहर हो गए हैं मेरिट से, आप उनसे पीछे उनका उनको क्या उनके ऊपर गुजर रही है, तो आप छोटी से छोटी गलती त्रुटि आप उनके लिए बनवा लीजिए शपथ पत्र, कोई इसमें पूछने वाली बात नहीं है। निवास वालों के लिए थोड़ा सा आप इंतजार कर लीजिए। डीडी आप किसी भी बैंक से बनवा लीजिए, सरकारी से बनवा लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा, स्टेट से बनवा लीजिए, यूनियन से बनवा लीजिए। इनके डॉक्यूमेंट्स में बीएससी फाइनल की मार्कशीट से लगाकर बीएड ए तक नाम के आगे कुमारी नहीं लगा है। देखिए कुमारी से इससे कोई दिक्कत नहीं होती, अगर आपकी इच्छा हो तो आप शपथ पत्र में इसे आप ज़रूर मेंशन करवा लीजिए। आवेदन पत्र में बीटीसी का पूर्णांक गलत फिल हो गया, तो दोस्तों ये तो अंकी त्रुटि के अंतर्गत आ जाएगा और इसके लिए वही सोल्यूशन है जो मैंने बताया आप सभी को कि आप सभी को मिलजुल कर यहाँ के यहाँ पर शासन स्तर से या कहीं से भी कोर्ट से जहाँ से भी आपको राहत मिल सकती है तो आप लोग प्रयास करते रहें और हमारे तरफ से जो दोस्तों हो पाएगा हम कोशिश करेंगे आपके लिए। सर जिनका पहले लिस्ट में हुआ था तो आने वाले लिस्ट में नाम तो नहीं चेंज होगा ना? नहीं भैया, किसी का कोई नाम चेंज नहीं होने वाला, जिसका जहाँ पे जैसे था उसी तरह से वो रहेंगे। सूची में कोई बदलाव नहीं किए गए, केवल और केवल जो भर्ती आपके दो चरणों में डिवाइड हुई है। थोड़ा सा ये जो नई चयन सूची को लेकर के अफवाह फैला दी गई है उसको लेकर के आप लोग परेशान हैं, तो कोई भी नई चयन सूची ऐसा कुछ भी नहीं है। नाम में एक लेटर नहीं है। आप भैया सीधे सीधे शपथ पत्र इसके लिए बनवा लीजिए। शपथ पत्र अगर आपने पुराना है तो आप नया बनवा लीजिए, वहाँ पर फिर से सभी को मेंशन कर दीजिए। ये ओबीसी इन्होंने पूछा है तो ओबीसी सिक्सटी फाइव पॉइंट एट वाले तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट से और आपका हो जाना चाहिए थर्ड काउंसलिंग में। यहाँ पर देखिए जिस कैटेगरी की जितनी सीट बची है उन पर सभी कैटेगरी के लिए ले जाएंगे या फिर बची सीटों पर भी आरक्षण लागू होगा। देखिए मित्र, यहाँ पर जो भी सीटें बचेंगी आरक्षण वार उतने वर्गवार उतने ही सीटों पर उसी तरह से वर्गवार अभ्यर्थी पुनः लिए जाएंगे थर्ड काउंसलिंग के लिए। और अगर उन सीटों को देखिए वो अलग क्राइटेरिया होता है, जैसे एसटी की सीटें हैं या फिर वो अलग क्राइटेरिया है, लेकिन जो यहाँ पर अभ्यर्थी अनुपस्थित हैं जो इस तरह से पद रिक्त बचते हैं तो वहाँ पर वर्गवार ही अभ्यर्थी बुलाए जाते हैं जो वर्गवार सीटें बचती हैं। अगर आपने डीडी और सीसी बनवा ली है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो बहुत अच्छी बात है, आप उसे देख लीजिएगा, बिल्कुल सही होना चाहिए, कोई दिक्कत उसमें ना हो। जिस तरह से मांगा गया है शासनादेश के अकॉर्डिंगली उसी तरह से होना चाहिए। बाकी शासनादेश आ जाने दीजिए, उसके बाद मैं डिटेल वीडियो एक और बना दूंगा डॉक्यूमेंट्स को लेकर के। यहाँ पर देखिए इनके फादर नेम, जो भी गलती है आप शपथ पत्र में डाल दीजिए, ठीक है। ऐसे जो भी त्रुटियाँ जिनसे मेरिट प्रभावित नहीं होती है उनके लिए आप सीधे सीधे आप शपथ पत्र बनवा लीजिए। अंकित त्रुटि वाले अभ्यर्थी हैं आप भी बनवा लीजिए। बाकी देखते हैं कि उसको मान्य किया जाता है कि नहीं किया जाता है जब आपका वेरिफिकेशन कराया जाएगा, ठीक है। सभी प्रकार की त्रुटियों के लिए आप बनवा लीजिए शपथ पत्र।
तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आगे की जो भी अपडेट्स होंगी आप सभी को सूचना प्रोवाइड करा दी जाएंगी, जो भी ऑथेंटिक जानकारी होगी। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दिया करें, साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much friends, thanks for watching.